Overthinking ये एक ऐसी प्रॉब्लम है जिसको हर इंसान अपनी लाइफ में फेस कर चुका है या अभी भी फेस कर रहा है। जो लोग overthinking की बात करते हैं वो सिर्फ इसकी निगेटिव एस्पेक्ट्स को दिखाते हैं। तो क्या overthinking से लाइफ पे बुरा इफेक्ट ही पड़ता है या overthinking का यूज़ करके हम कुछ अच्छा भी कर सकते हैं? आज की इस video mein hum बात करने वाले overthinking kya hai, overthinking kyu hoti hai, types of overthinking और overthinking se kaise bacha ja skta hai. तो आइए बात करते हैं आज के इस टॉपिक के बारे में और शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। सबसे पहले जान लेते हैं कि overthinking है क्या, यानी किस तरह सोचने को overthinking कहा जा सकता है। क्योंकि सोचते तो सभी लोग हैं, कुछ कम सोचते हैं, कुछ ज़्यादा और कुछ बहुत ज़्यादा। किस तरह के थॉट्स को overthinking कहा जाता है, इसकी सबसे पहले बात करते हैं। सोचना अच्छी आदत है, सोच समझ कर बोलना और सोच समझ कर काम करना भी बहुत अच्छा है। लेकिन जब कोई इंसान इतना ज़्यादा सोचने लगता है कि जिस काम के बारे में वो सोच रहा था वही काम ठीक से ना कर पाए, तो उसको overthinking कहा जाता है। अगर आप भी बिना कुछ किए ज़रूरत से ज़्यादा सोचने लगते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा चिंता करते हैं, तो आप भी overthinking का शिकार हो सकते हैं। पुरानी बातों और पुराने थॉट्स का रिपीट हो होकर बार बार याद आना, जिससे आपकी डेली लाइफ, डेली रूटीन में रुकावट पैदा हो, उसे overthinking कहा जाता है। Overthinking में होता क्या है, इन पुरानी बातों और पुरानी प्रॉब्लम्स और पुराने थॉट्स की एक चेन बन जाती है। एक प्रॉब्लम उसे सोचते सोचते दूसरी प्रॉब्लम, इसी तरह से तीसरी प्रॉब्लम, ऐसे करते करते हम सिर्फ प्रॉब्लम के बीच में फंसते जाते हैं और उन्हीं के बारे में सोचते रह जाते हैं। Overthinking में माइंड दो तरह से अफेक्ट होता है। सबसे पहला पास्ट। जब कोई इंसान अपने पास्ट में हुई घटना के बारे में सोचना शुरू करता है तो हमारी सोच इसके नतीजे पर हावी होने लग जाती है, जिस वजह से हमारे प्रेजेंट पर ध्यान देना मुश्किल हो जाता है और जो प्रेजेंट के हमारे काम होते हैं वो ख़राब होना शुरू हो जाते हैं। दूसरा होता है फ्यूचर के बारे में। पास्ट के बारे में overthinking करने की तरह लोगों में आम तौर पर अपने फ्यूचर के बारे में इतनी ज़्यादा टेंशन होती है, इतनी ज़्यादा चिंता में होते हैं कि वो भूल जाते हैं कि प्रेजेंट में क्या चल रहा है और उनको क्या करना चाहिए। वो इस प्रेजेंट पर ध्यान ही नहीं देते, जिससे उनकी लाइफ बुरी तरह से अफेक्ट हो जाती है। अब बात करते हैं types of overthinking के बारे में, क्योंकि ये पॉइंट इसी से रिलेटेड है। वैसे इसको types of overthinking ना बोलकर काइंड्स ऑफ overthinking कह सकते हैं, क्योंकि overthinking के टाइप तो बहुत सारे होते हैं। यहाँ हम बात करेंगे कि overthinking में जो थॉट्स हमारे माइंड में आते हैं वो कितने तरह के होते हैं।
बेसिकली overthinking दो तरह की होती है। पहला है Problem centric overthinking. इस तरह की overthinking में हमारे माइंड में हमारे पास्ट की प्रॉब्लम, जिनका हमारे प्रेजेंट से कोई लेना देना ही नहीं है, ऐसे प्रॉब्लम्स जो हमारी लाइफ में रियलिटी में एग्जिस्ट ही नहीं करती, उन सबको सोचते रहते हैं और इन प्रॉब्लम्स को सोचकर ही परेशान होते रहते हैं, खुद को दुखी कर लेते हैं और डिप्रेशन में चले जाते हैं। यही वो overthinking है जो मोस्टली लोगों में होती है। इसीलिए overthinking को नेगेटिव और बुरा ही माना जाता है। दूसरा काइंड है Solution centric overthinking. इस तरह की overthinking में इंसान अपने पास्ट के प्रॉब्लम्स, अपने प्रेजेंट के प्रॉब्लम्स के बारे में सोचता तो है, लेकिन एक पॉजिटिव वे में। वो इन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन के बारे में सोचेगा। एक सॉल्यूशन सोचेगा, दूसरा सोचेगा, तीसरा सोचेगा, तीसरा फेल होगा तो वो अगला सोचेगा। ऐसे ही वो एक चैन बना लेता है अपने सॉल्यूशन की और इसी तरह ओवर थिंक करता रहता है। इस तरह की overthinking इंसान की लाइफ को अफेक्ट तो करती है, लेकिन एक पॉजिटिव वे में। वो अपनी लाइफ के प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन ढूंढने के लिए ज़्यादा सोच रहा है, इसलिए उसे इतनी ज़्यादा परेशानी नहीं होगी जितनी Problem centric overthinking वाले इंसान को हो रही है। एक छोटा सा एग्जाम्पल लेते हैं और उससे दोनों तरह की overthinking को समझने की कोशिश करते हैं। एक स्टूडेंट है जिसने अपनी स्टडी कंप्लीट कर ली है और उस पर प्रेशर है कि वो जॉब करे या फिर किसी भी तरह से अर्न करे। अब जो फर्स्ट टाइप के लोग होंगे वो सोचेंगे कि काश मैंने ये कोर्स ना करके ये वाला कोर्स किया होता तो शायद मुझे जॉब मिल जाती, काश मैंने किसी और कॉलेज से किया होता तो मुझे जल्दी प्लेसमेंट मिल जाता, या फिर काश मैंने जो पहला ऑफ़र आया था उसको मना नहीं किया होता तो आज मुझे अच्छी सैलरी मिल रही होती। ऐसे ही वो अपने पास्ट से रिलेटेड एक के बाद एक, एक के बाद एक नई प्रॉब्लम्स के बारे में सोचता रहता है। अब पास्ट के बारे में सोचकर क्या मिलने वाला है? कुछ नहीं, क्योंकि पास्ट को चेंज तो हम कर नहीं सकते। इसलिए Problem centric overthinking कभी ख़त्म नहीं होती, बल्कि एक के बाद एक बढ़ती रहती है। अब इसी सेम सिचुएशन में रखते हैं हम सेकंड टाइप के ओवर थिंकर को। अब वो इंसान क्योंकि Solution centric overthinking का शिकार है, तो वो इस सिचुएशन में सॉल्यूशन में फोकस करेगा कि अभी तो स्टडी कंप्लीट हुई है, अगर ज़्यादा अच्छी सैलरी नहीं भी मिल रही तो कम सैलरी में वाली जॉब कर लेता हूँ, एक्सपीरियंस मिल जाएगा, या फिर कोई साइड बिजनेस कर लेते हैं, या छः मंथ एक साल का कोई ऐसा डिप्लोमा कोर्स कर लेते हैं जिसकी डिमांड हो और थोड़े टाइम के बाद अच्छी जॉब मिल जाए। इसी तरह के छत्तीस सॉल्यूशन उसके माइंड में आते रहेंगे और उसमें से कोई ना कोई एक सॉल्यूशन तो उसकी प्रॉब्लम को दूर कर ही देगा। तो अगर आप भी overthinking करते हैं तो Solution centric overthinking कीजिए। ये सारी overthinking बना कौन रहा है? हम। तो इसे ख़त्म कौन कर सकता है? हम।
एक्चुअली हमारा माइंड रियलिटी और इमेजिनेशन में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं कर पाता और वो वैसा ही रिएक्ट करता है जैसा उसे सिग्नल्स मिल रहे होते हैं या फिर जैसा हम उसे सोचने को कहते हैं। तो अगर हम सिर्फ प्रॉब्लम के बारे में सोचते रहते हैं तो माइंड बस प्रॉब्लम पर फोकस करेगा, प्रॉब्लम के बारे में सोचेगा। अब वो प्रॉब्लम के बारे में सोचेगा तो टेंशन होगी, स्ट्रेस होगा। और वहीं दूसरे साइड अगर हम सॉल्यूशन के बारे में सोचते हैं तो माइंड सॉल्यूशन ढूंढेगा और प्रॉब्लम को जल्द से जल्द ख़त्म करने की कोशिश करेगा। अब ये आपके हाथ में है कि आप किस तरह की overthinking करना चाहते हो। चलिए अब देखते हैं कुछ रीज़न जिसकी वजह से हमारे अंदर overthinking पैदा होती है। पहला और बड़ा रीज़न है एक्सपेक्टेशंस पूरी ना हो पाना। overthinking का एक सबसे बड़ा रीज़न है कि हम अपनी लाइफ से लाइफ से जुड़े हुए लोगों से कुछ ज़्यादा ही एक्सपेक्ट कर लेते हैं और जब एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हो पाती तो हमारे अंदर overthinking की आदत धीरे धीरे बढ़ने लग जाती है। हर बात पर इंसान ज़्यादा सोचने लग जाता है और यही ज़्यादा सोचना उसको बहुत बुरी तरह से अफेक्ट कर देता है। दूसरा रीज़न है लाइफ का प्रेशर। जैसे जैसे हमारी लाइफ आगे बढ़ती है, हमारी एज बढ़ती है, हर इंसान की लाइफ का प्रेशर बढ़ने लग जाता है। स्टूडेंट को अच्छे मार्क्स लाने का प्रेशर, जॉब करने वालों को बॉस का प्रेशर, काम का प्रेशर, जिसकी स्टडी पूरी हो गई है उसको जॉब ढूंढने का प्रेशर, बिजनेसमैन को बिजनेस आगे बढ़ाने का प्रेशर। ये प्रेशर ही इंसान को overthinking के जाल में बुरी तरह से फंसा देता है। इनके अलावा और भी बहुत सारे रीज़न हैं। हर इंसान की overthinking का रीज़न अलग ही होता है। जैसे किसी को रिलेशनशिप की वजह से ज़्यादा सोचना पड़ता है, किसी को सोसाइटी की वजह से, किसी को अपने पेरेंट्स की वजह से। ऐसे ही बहुत सारे रीज़न होते हैं overthinking के जो आपको सुनने को मिल जाएंगे। चलिए अब देखते हैं कि कैसे हम overthinking को रोक सकते हैं। ये कुछ सोल्यूशन है जिनके द्वारा आप overthinking को ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन ये बताने से पहले एक बात बताना ज़रूरी है कि overthinking को तब तक ख़त्म नहीं किया जा सकता जब तक आप इसे ख़त्म करना ना चाहें। आप कितने भी सॉल्यूशन देख लो, पढ़ लो, लेकिन जब आप खुद कोशिश नहीं करते तब तक overthinking को नहीं रोका जा सकता। तो ये हैं कुछ टिप्स जो आपकी मदद करेंगी। सबसे पहले प्रेजेंट में रहने की आदत डालिए। overthinking करने वाला इंसान अपना पूरा टाइम या तो पास्ट के बारे में सोचता रहता है या फिर अपने फ्यूचर के बारे में सोचता रहता है। ज़्यादा सोचने की परेशानी से बचने का सबसे आसान तरीका है कि आप प्रेजेंट में रहने की आदत डालें। जो पास्ट में हो गया उसे सोचने के बजाय आप जो आपके साथ प्रेजेंट में हो रहा है, आपके आसपास जो चीज़ें चल रही हैं, उन पर ध्यान दीजिए। और फ्यूचर के लिए परेशान होने की जगह फ्यूचर को कैसे अच्छा किया जा सकता है इस बात पर ध्यान दीजिए कि हम प्रेजेंट में ऐसा क्या करें जिससे हमारा फ्यूचर अच्छा हो जाए।
इसके बाद अगला पॉइंट है, निगेटिव बातों को भूलना या फिर इग्नोर करना सीखिए। जब भी निगेटिव और फालतू थॉट्स आपके माइंड में आते हैं तो अपने आप को तुरंत अलर्ट कर दीजिए। अपनी सोच को उन बातों से दूर करना शुरू कीजिए। स्टार्टिंग में तो ऐसा करने में आपको हो सकता है थोड़ी बहुत परेशानी हो, लेकिन एक बार जब आप अपने मन में ये बात ठान लोगे तो आप धीरे धीरे बड़े आसानी से निगेटिव बातों को भूलना और उनको इग्नोर करना सीख जाओगे। इसके अलावा कम सोचने की कोशिश कीजिए, उतना ही सोचिए जितना कि आपको ज़रूरत है, क्योंकि कम सोचना आपके लिए हेल्दी होता है, लेकिन ज़्यादा सोचते रहना आपके ऊपर निगेटिव असर डाल सकता है। जब आप ज़्यादा सोचना शुरू करते हैं तो ज़्यादा सोचना धीरे धीरे आपकी आदत बन जाती है। सही समय पर सही बात सोचना सबसे अच्छा और फ़ायदेमंद तरीका है। जब भी आप कोई काम कर रहे हैं तो उस समय आप कुछ और सोचने लगे या आपका ध्यान भटक जाए तो उसी टाइम अपने ध्यान को अपने काम की तरफ लगा दीजिए। ज़्यादा सोचने की जगह अगर आप कम सोचें तो आपके लिए फ़ायदेमंद है। कम सोचिए और अच्छा सोचिए। इसी से रिलेटेड एक और अगला पॉइंट है, पॉजिटिव और अच्छा सोचने की आदत डालिए। जिस तरह आप निगेटिव बातें सोचते रहते हैं और आपने धीरे धीरे निगेटिव बातें सोचने की आदत डाल ली है, उसी तरह से आप धीरे धीरे पॉजिटिव बातें सोचने की आदत भी डाल सकते हैं। अगर हम अपने माइंड में ज़्यादा अच्छे विचार रखते हैं तो निगेटिव थिंकिंग अपने आप हमारे माइंड में जगह नहीं मिलने की वजह से ख़त्म हो जाती है। अच्छा सोचने से हमारा माइंड भी खुश रहता है और हमारे काम करने में भी मन लगा रहता है। इसलिए पॉजिटिव सोचिए, अच्छा सोचिए, अपने बारे में भी और दूसरों के बारे में भी। अगला पॉइंट है जो आपकी ज़रूर हेल्प करेगा ओवर थिंकिंग से बाहर आने में, वो है खुद को बिज़ी रखिए। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि खाली दिमाग शैतान का घर होता है। मोस्टली टाइम हम कुछ ना कुछ काम कर रहे होते हैं, लेकिन जब भी हम फ्री बैठे होते हैं तब हमारे दिमाग में फालतू की बातें आना शुरू हो जाती हैं और उन्हीं वजह से हम ज़्यादा सोचना शुरू कर देते हैं। इससे बचने का सबसे अच्छा और सबसे आसान तरीका है खुद को बिज़ी रखना। अब बिज़ी कैसे रखना है? आप अपने फेवरेट काम कर सकते हैं, उससे अपने आप को बिज़ी रख सकते हैं, या कुछ क्रिएटिव करके अपने आप को निगेटिविटी और ओवर थिंकिंग से दूर रख सकते हैं। इसके अलावा आप अपनी कंपैरिजन किसी से ना करें। हर इंसान अपनी जगह पर परफेक्ट होता है और आप जैसे भी हैं बिल्कुल परफेक्ट हैं। अपनी कमियों को पहचानिए और उनको दूर करने की कोशिश कीजिए, लेकिन किसी दूसरे से कंपेयर करके खुद को परेशान मत कीजिए। अपनी लाइफ को और अपने कैरेक्टर को, अपनी पर्सनैलिटी को किसी और से कंपेयर ना करें। बाकी आप ओवर थिंकिंग से बचने के लिए क्या करते हैं, नीचे कमेंट सेक्शन में हमारे साथ सबके साथ शेयर कर सकते हैं। हो सकता है आपका तरीका किसी के लिए हेल्पफुल साबित हो। तो बस इतना ही था आज की इस वीडियो में। इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, और हाँ, अगर आप इस चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल पर जाकर पुरानी वीडियोस देख सकते हैं, और अगर आपको हेल्पफुल लगे वीडियोस तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, क्योंकि यहाँ आपको मिलेगी साइकोलॉजी से रिलेटेड और भी इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। जल्दी मिलते हैं एक नए टॉपिक एक नई वीडियो के साथ। Thank you.